Hey guys, what's up? So Dil Chahta Hai तीन दोस्तों की कहानी है, आकाश, सिड और समीर। आकाश प्लेड बाय आमिर खान, जो कि एक रिच फैमिली से बिलोंग करता है और काफ़ी ऊबर कूल ज़िंदगी जीता है। अपने दोस्तों का तो वो फेवरेट है ही और बाकी लोग भी उससे बहुत प्यार करते हैं क्योंकि ही इज़ वेरी कूल और सुपर कूल। और सिड जो कि अक्षय खन्ना प्ले कर रहे हैं, वो कि वो काफ़ी सिंपल बंदा है और वो ज़्यादा बात नहीं करता है और शांत रहता है और एक पेंटर भी है और एक काफ़ी फिलॉसफी और डीप स्टफ, डीप कन्वर्सेशन में यकीन रखता है। और Sameer which is played by Saif Ali Khan, जो कि अपनी एक रिलेशनशिप में with a girl name Priya, और वो थोड़ा सा कंफ्यूज्ड है कि वो, क्योंकि प्रिया हमेशा उस पर रौब झाड़ती रहती है, काफ़ी बॉसी एक्ट करती है। सो, और समीर की एक प्रॉब्लम है, उसे जो भी लड़की मिलती है वो उसके तरफ अट्रैक्टेड हो जाता है। सो, ये था इन तीनों का कैरेक्टर बेसिकली। अब बात करूंगा आगे की मूवी में है क्या और समझाने की कोशिश करूंगा कि मूवी की स्टोरी क्या है। But before further moving, I would be really glad if you please subscribe to my channel and show us love, support me by subscribing to us. So ये तीन दोस्त जो हैं वो एक रात क्लब अपनी ग्रेजुएशन नाइट पे क्लब में चिल कर रहे होते हैं और तभी आमिर खान को शालिनी दिखती है। शालिनी इज प्रीति जिंटा और वो शालिनी को प्रपोज करते हैं, बट वहां पे एक सीन क्रिएट हो जाता है क्योंकि शालिनी का मंगेतर Rohit which is played by Ayub Khan वहीं पे आता है और उसकी ढिशुम ढिशुम हो जाती है आकाश के साथ। और फिर उसके बाद इन दोस्तों की लाइफ और आगे बढ़ती है। लाइक सिड के घर वाले चाहते, सिड जो है वो एक पेंटर है और उसकी मुलाकात तारा जायसवाल से होती है। Tara Jaiswal which is played by Dimple Khanna, जो कि एक आर्किटेक्ट है, वो उनके घर के पास रहने आती है और सिड उनकी हेल्प करते हैं और थोड़ी बहुत you know like loading में अनलोडिंग में, लाइक घर में जब सामान लाइक uh, जब हम लोग लोडिंग अनलोडिंग करते हैं, जब एक नई प्लेस पे मूव करते हैं, और क्योंकि सिड एक पेंटर है और तारा जायसवाल एक आर्किटेक्ट है, तो सिड उसे अपनी ड्राइंग्स दिखाता है और तारा उसकी ड्राइंग्स देख के काफ़ी इम्प्रेस्ड होती है और उन दोनों के बीच में एक इमोशनल बॉन्ड डेवलप होता है। और आ, क्योंकि तारा एक अपने हस्बैंड से सेपरेट हो चुकी है और उनकी एक छोटी बेटी भी है जो कि अपने पापा के साथ ही रहती है, तारा के साथ नहीं रहती है। और Tara has a drinking problem and she is little bit sad also in life and she is lonely. So Akshaye Khanna try to act as a friend to her. And Sid की लाइफ और समीर की लाइफ में बात करी जाए तो वो उसके घर वाले उसे एक लड़की से इंट्रोड्यूस करते हैं जिसका नाम है पूजा, और वहां से सिड का एक नया, समीर का एक नया लव एंगल स्टार्ट होता है पूजा के साथ, you know, और फिर ये दोस्त जो हैं वो गोवा ट्रिप पे जाते हैं, you know, और गोवा जाना is like a trend. इसी यही मूवी ने एक इस गोवा जाने को, फ्रेंड्स के साथ गोवा जाने को एक ट्रेंड सेट किया है। यस, इसी मूवी ने गोवा फ्रेंड्स के साथ गोवा जाने को एक नॉर्म बना दिया, एक फ्रेंडशिप गोल बना दिया। सो ये लोग गोवा जाते हैं जहां से आमिर खान और अक्षय खन्ना जल्दी वापस आ जाते हैं, पर जो सैफ अली खान का कैरेक्टर है वो वहीं पे रुक जाता है क्योंकि उसे एक क्रिस्टीन नाम की फॉरेनर लड़की से प्यार हो जाता है वहां पे, और पर वो उसे वहां से भागना पड़ता है क्योंकि जो क्रिस्टीन थी she was a con artist और वो एक बंदे के साथ मिलके सैफ को पूरी तरह रॉब कर लेती है और सैफ को फिर किसी ट्रक वाले की मदद से वापस बॉम्बे आना पड़ता है। सो ये था कुछ ऐसा लाइफ, इनकी लाइफ में कुछ अब इस यहाँ तक कुछ ऐसी सिचुएशन हुई थी। सो जब ये गाइस चिल कर रहे हैं, आपस में हैंग आउट कर रहे हैं, तो एक दिन अक्षय खन्ना जो होते हैं वो सिड को और आकाश को अपने दिल की बात बता देते हैं और कह देते हैं कि वो तारा जायसवाल को लाइक करते हैं। एक्चुअली ये, ये किस दिन बताते हैं, क्या होता है, बीच में तारा का बर्थडे होता है और डिम्पल कपाड़िया का, और वो अपना बर्थडे उस दिन अपनी बेटी के साथ सेलिब्रेट करने वाली होती है, बट जो उसके पापा होते हैं वो उसे जाने नहीं देते। तो डिम्पल कपाड़िया काफ़ी सैड हो जाती है, बट अक्षय खन्ना उसे चीयर अप करने के लिए एक पार्टी ऑर्गेनाइज करते हैं जहां पे सैफ और आमिर भी आते हैं और वहां पे डिम्पल का बर्थडे सेलिब्रेशन होता है। और जब वो लोग घर जा रहे होते हैं, you know like, वो अपने घर, जब आमिर खान अपने दोस्तों को उनके घर ड्रॉप कर रहे होते हैं, लाइक अक्षय खन्ना के और सैफ के घर, तभी अक्षय खन्ना अपने दोस्तों को अपनी फीलिंग बताते हैं कि ही रियली लाइक्स तारा। और ये सुन के अक्षय और सैफ, ये सुन के आमिर और सैफ थोड़े शॉक्ड भी होते हैं because she is an old woman और वो उससे काफ़ी बड़ी हैं, लाइक 10-15 साल। But Akshaye Khanna try to convince his friends like so वो डज एज इवन मैटर और is this an issue, प्यार तो हो जाता है बिना कुछ सोचे समझे, you know. But Aamir Khan का जो कैरेक्टर है that is आकाश, वो उनकी बात नहीं समझता और मजाक उड़ाता है और अक्षय खन्ना के वो की फीलिंग्स को डिनाई करता है और मोस्ट प्रोबेबली उनके रिलेशनशिप को गलत नज़र से देखता है। अक्षय खन्ना को ये चीज़ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती कि उनका खुद का दोस्त उन्हें नहीं समझ रहा है और उनके रिलेशनशिप को गलत समझ रहा है, गलत निगाहों से समझ रहा है कि और कह रहा है कि वो प्यार नहीं है, वो कुछ और है। सो वो गुस्से में आके आकाश को एक स्लैप कर देता है और आकाश का उस टाइम ईगो बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाता है। सैफ अली खान कंफ्यूज है क्योंकि वो देख रहा है कि उसके दोस्तों के बीच में दरार आ रही है और वो दोनों का ही दोनों के ही टच में रहता है। बट उस पॉइंट ऑफ टाइम पे दोनों लोग डिसाइड करते हैं कि वो एक दूसरे से नहीं बात करेंगे। और अक्षय खन्ना को जो कैरेक्टर है वो एक आर्टिस्ट है, सो उसकी आर्ट गैलरी में वो अपनी पेंटिंग्स भी एग्जीबिशंस में भी लगाता है और साथ में उसे कसौल भी जाना होता है, वहाँ पे कुछ उसका आर्टिस्टिक प्रोग्राम होता है। सो वो अपना आर्टिस्टिक करियर परस्यू करने के लिए वहाँ पे चला जाता है, लाइक किसी इंस्टीट्यूट एंड ऑल। और Akash that is Aamir Khan के जो डैड हैं, रिच डैड है, वो उसे कहते हैं कि आकाश तुम्हें सिडनी जाना होगा मेरा बिजनेस संभालने। सो वो वहाँ चला जाता है और सिडनी। और जो समीर है which is Saif Ali Khan, उसकी जो लव लाइफ है वो पूजा के साथ आगे बढ़ती है। You know जो आपने गाना सुना होगा, you know वो लड़की है कहाँ, you know yes. सो उनके साथ वो उनकी लाइफ, उनकी केमिस्ट्री आगे बढ़ती है। और अब जो है जो पूरी स्टोरी है, ये पूरी स्टोरी अब आमिर खान और प्रीति जिंटा पे शिफ्ट कर जाती है। यस, प्रीति जिंटा रिमेंबर वो क्लब वाले सीन में मिली थी। सो, जब आमिर खान अपनी फ्लाइट में बैठते हैं और वो एक नॉर्मल, वो कोई वो बिजनेस क्लास में बैठते हैं और वहाँ पे उनके बगल में उन्हें प्रीति जिंटा मिलती है और वहीं से उनकी केमिस्ट्री स्टार्ट होती है। आमिर खान ऑस्ट्रेलिया जब जाते हैं वहाँ पे उन्हें किसी की कंपनी चाहिए होती है। सो वो प्रीति जिंटा को कहते हैं, that is Shalini, की please you can help me see around the place, और मुझे घूम उसके साथ हैंग आउट करना स्टार्ट कर देते हैं और साथ में अपना बिजनेस भी संभालते हैं। धीरे धीरे ये जो एक फ्रेंडशिप है वो एक प्यार में डेवलप हो जाती है, क्योंकि शालिनी जो है वो भले रोहित से एंगेज्ड है बट वो शायद उस वो उससे दिल से प्यार नहीं करती। बेसिकली शालिनी और रोहित जो हैं, शालिनी के जो पेरेंट्स हैं वो बचपन में ही जब वो छोटी थी तभी चले गए थे, तो रोहित के पेरेंट्स ने शालिनी को बड़ा किया एज अ बेटी। सो शालिनी जो है वो भले रोहित से प्यार नहीं करती बट एक तरह से वो अपने साइड से एक कर्ज अदा करने की कोशिश कर रही थी, या एक कह सको कि she owed his parents. So वो रोहित से फोर्सिबली शायद शादी कर रही थी क्योंकि वो आ, उन्हें उसके पेरेंट्स को निराश नहीं करना चाहती थी। बट आकाश उससे प्यार करता है और शालिनी भी उससे प्यार करती है, पर वो दोनों अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं करते हैं बहुत जल्दी। और वो लोग एक जब एक ओपरा देखने जाते हैं तब वो आकाश को कहती है कि अपनी आंखें बंद करो और तुम्हें जो दिखे वो तुम्हारी सोलमेट होगी। उसे वहां पे प्रीति जिंटा ही दिखती है। बट वहां पे वो जो रोहित है जो कि उसका पोजेसिव बॉयफ्रेंड है और वो शालिनी को किसी और के साथ नहीं देख सकता, वो आ जाता है। शालिनी अपने अंकल के घर पे रहती है which is played by Rajat Kapoor. और एक डिनर सीन होता है जहां पे आकाश को भी इनवाइट किया जाता है, वहां पे रोहित भी रहता है, शालिनी भी रहती है, उसके अंकल भी रहते हैं। पर शा, पर आमिर खान जो है, आकाश जो है वो थोड़ा डिसअपॉइंटेड रहता है क्योंकि उसे उसे उससे प्यार भी है और वो एक्सप्रेस भी नहीं कर पा रहा है और उसकी शादी भी किसी और से हो रही है। क्योंकि आकाश की एक फिलॉसफी थी कि प्यार व्यार सब धोखा है एंड ऑल, you know, वो लव में बिलीव नहीं करता था।
बट स्टोरी यहाँ तक मूव करती है और वो लोग उसे अपनी शादी का इनविटेशन देते हैं और फिर वो लोग इंडिया वापस चले जाते हैं। यहाँ पे आमिर खान जो है आकाश, वो भी बहुत दुखी हो जाता है और उसके पेरेंट्स उसे वापस इंडिया बुला लेते हैं। और जब वो इंडिया आता है तो वो वापस समीर से मिलता है, सिड से नहीं मिलता है क्योंकि सिड से अभी भी उसकी बात नहीं होती है। और समीर को वो अपनी प्रॉब्लम्स बताता है और साथ में उसके अंकल जो कि रजत कपूर हैं उसे भी बताता है। उन्हें भी सम, वो भी पूरी तरह अच्छे से समझ चुके हैं कि आकाश और शालिनी एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। और वो रोहित की शादी जहाँ पे उनके घर जाते हैं, जहाँ पे जहाँ पे you know like ladies संगीत चल रहा है और वहाँ पे आकाश शालिनी से अपना लव कन्फेस करता है और वहाँ पे थोड़ा ड्रामा होता है और जो रोहित के पेरेंट्स होते, रोहित रिवोल्ट भी करता है और लड़ाई करने भी कोश लड़ाई करने भी की भी कोशिश करता है। बट रोहित के जो पेरेंट्स हैं वो शालिनी की खुशी चाहते हैं और उसे आकाश आकाश को कहते हैं कि उसका ख्याल रखना, that means अब वो उन लोग की लाइफ एक साथ है। यहाँ पे कहानी मूव कर रही है forward to the present time. Actually present time में एक सिचुएशन ये हो गई थी कि जो अक्षय खन्ना है that is Sid, वो फर्स्ट सीन में ये दिखाया था कि वो हॉस्पिटल में है और जो डिम्पल कपाड़िया का कैरेक्टर है तारा जायसवाल, वो एडमिट है, उनका ऑपरेशन हो रहा है। She has a severe case of liver cirrhosis और डॉक्टर्स ऑपरेट कर रहे हैं। और यही हॉस्पिटल में Sameer which is Saif Ali Khan Akshaye Khanna से मिलने आते हैं और वहीं पे वो ये पूरी स्टोरी नरेट कर रहे हैं अपने दोस्तों वाली, you know जो इंसिडेंट्स हो रहे थे। सो, वहीं पे लास्ट में जब कहानी प्रेजेंट टाइम में मूव करती है तो वो लोग आकाश को भी फ़ोन करते हैं कि आकाश आ जा यार, एक बार यहाँ पे देख ले। और पहले तो वो मना कर देता है, बट जब वो रास्ते में जा रहे होते हैं, वो अपने कॉलेज से गुजर रहे होते हैं, तो वो अपनी पुरानी मेमोरीज याद करते हैं कि किस तरह कॉलेज में आकाश, सिड और समीर हैंग आउट करते थे। और वो वहाँ पे जाते हैं और वो सिड से माफ़ी मांगते हैं कि सिड सॉरी, मैंने तुझे समझा नहीं यार, माफ़ कर दे। और सिड उसे माफ़ कर देता है। बट फिर सिड डिम्पल कपाड़िया के पास जाता है, तारा जायसवाल के पास जाता है एंड she is, वो बच नहीं पाती और वो हार्ट ब्रोकन हो जाता है। सो, तारा उसे छोड़ के चली गई और अब वो उसके पास भले उसके दोस्त है पर उसकी लव नहीं है वहाँ पे, you know. और फिर उसके बाद छः महीने आगे की कहानी दिखाई गई है कि सिक्स छः महीने बाद वो सब लोग फिर से गोवा में हैं और गोवा में एक फोर्ट है जो कि फेमस Dil Chahta Hai फोर्ट है। आजकल उसका नाम फेमस, वो फेमस है Dil Chahta Hai फोर्ट के नाम से। वो लोग वहाँ पे बैठे होते हैं और वो वहाँ पे एक शिप को देखते रहते हैं, you know. वो शिप जो है मूवी में कुछ टाइम पहले भी दिखाई गई थी जब वो लोग बात कर रहे होते हैं कि हम सबकी ज़िंदगी हमें कहीं ना कहीं ले जाएगी और हम कब तक दोस्त रहेंगे। सो वो लोग शिप को देखते रहते हैं और तभी वहाँ पे प्रीति जिंटा that is Shalini और पूजा भी रहते हैं और वो लोग लाइक एक पिकनिक टाइप का सेटअप कर रहे हैं और वहीं पे सिड को एक और नई लड़की दिखती है और वो दोनों एक दूसरे की तरफ स्माइल करते हैं। That means their love connection is on. और वहीं पे सब लोग एक साथ मिल के फिर किसी रेस्टोरेंट पे हैंग आउट कर रहे हैं या फिर कन्वर्सेशन कर रहे हैं और मूवी वहीं ख़त्म हो जाती है। सो ये मूवी का लुक और फील काफ़ी अच्छा था। You know movie visually तो काफ़ी अच्छी है ही, काफ़ी रिच और अर्बन दिख, दिखती है। You know का इसका मेन मकसद था थोड़ा अर्बन और रिच व्यू दिखाना, you know अमीरों की लाइफ कैसी होती है या फिर अर्बन या मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के यूथ की लाइफ, रिच यूथ्स की लाइफ कैसी होती है। और इस मूवी का म्यूज़िक तो बहुत अच्छा था ही और ये मूवी एक कल्ट क्लासिक है। अगर आपको ये स्टोरी एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो then please subscribe to my channel. और हाँ, जब सिड जो है वो अपनी मॉम को बताता है कि वो तारा जायसवाल को लाइक करता है, तो जिस तरह उसके दोस्तों ने रिवोल्ट किया था उस तरह उसकी मॉम भी रिवोल्ट करती है और तारा जायसवाल भी रिवोल्ट करती है कि सिड हम सिर्फ एक दोस्त हैं और मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम्हारे लाइफ में कोई प्रॉब्लम आए। बट सिड को ये सारी कंडीशंस मंजूर होती है कि though she has a drinking problem but प्यार तो प्यार है, कुछ कह नहीं सकते। सो हो गया तो हो गया, अब कुछ कर नहीं सकते। बट तभी भी वो अपना रिलेशनशिप या वो अपनी फीलिंग्स उनके तरफ एक्सप्रेस करता है and he is totally honest regarding his feelings towards her. So ये था मेरा पूरा वीडियो एक्सप्लेनेशन ऑफ Dil Chahta Hai. अगर आपको ये मूवी देखना है तो डेफिनेटली देखो, ये यूट्यूब पे है या नेटफ्लिक्स पे है, कहीं भी, भी आपको मिल जाएगी। Till then take care, lots of love.